नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुतनारी। सिंह राशि के जो जातक हैं, आपकी कुंडली में राहु महाराज का अंतिम चरण शुरू होने जा रहा है। राहु महाराज जब से आपके कुंडली में अष्टम भाव में बैठे हैं, पिछला आठ से नौ महीना ये जो आपकी कुंडली में राहु महाराज ने उथल पुथल मचाया हुआ है, सिंह राशि के जातक अनुभव करिएगा। मैं वीडियो में न तो आपको प्रसन्न करने के लिए, न तो झूठ, जो आपकी कुंडली में, जो आपके ऊपर पिछले आठ से नौ महीने में व्यतीत हो रहा है, बीत रहा है, मैं उस पे भी चर्चा करूंगा और आने वाला जो समय है उसमें भी क्या परिवर्तन होगा वो भी बताऊंगा। तो कृपया करके लास्ट तक आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। जय श्री महाकाल। मैं Rahul Tiwari आप सभी का आपका अपने इस चैनल में हृदय से स्वागत करता हूं। दोस्त, सिंह राशि के जो जातक हैं, आपके जो स्वामी हैं वो हैं सूर्य महाराज। राहु महाराज सिंह राशि को अपना शत्रु का राशि मानते हैं। राहु महाराज वो भी आपके कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हैं। अष्टम भाव में बैठने का मतलब होता है कि जहां से आपका रोग देखा जाता है, जहां से आपका आयु देखा जाता है, जहां से आपके मृत्यु तुल्य कष्ट देखा जाता है, जहां से मृत्यु के कारण देखे जाते हैं, जहां से आपका आनंद देखा जाता है, जहां से आपका सुख देखा जाता है, जहां से आपको कितना टेंशन, जो आपके अंदर रहस्य है, वो जो सारी चीजें हम देखते हैं वो सब कुंडली के अष्टम भाव से देखते हैं। और यहां पर राहु महाराज जी आपकी कुंडली में बैठे हुए हैं। राहु महाराज का जो परिवर्तन होगा, अंतिम चरण जब लग गया है तो राहु महाराज का परिवर्तन होगा 18 मई 2025 में कुंडली के अष्टम भाव से राहु महाराज जी सिंह राशि के निकलेंगे। तब तक आपके कुंडली में राहु महाराज मई तक 2025 तक आपके कुंडली के अष्टम भाव में ही बैठे रहेंगे। अष्टम भाव में बैठ के जो इनकी पांचवी दृष्टि है, जो इनकी सातवीं दृष्टि है और जो इनकी नौवीं दृष्टि है, वो आपके कुंडली के किस भाव पे पड़ रहा है, इस पे भी चर्चा करूंगा। साथ ही साथ आपका सर्वप्रथम जो पिछला आठ से नौ महीना है, आप अनुभव करिएगा जो मैं बता रहा हूं, क्या वो घटना आपके साथ व्यतीत हुआ है कि नहीं हुआ है। सिंह राशि के जो जातक हैं, पिछला आठ से नौ महीना आप ध्यान रखिएगा, वाहन चलाते समय सबसे बड़ा संकट आपके ऊपर आया होगा। वाहन चलाते समय आपके साथ दुर्घटना ज्यादातर समय में हो चुकी है।
आठ से नौ महीना ये जो पिछला समय गया है, सिंह राशि के जातक वाहन से खतरा आपके ऊपर बना हुआ है। साथ ही साथ आपका जो वाणी है, जो आपका विचार है, वाणी आपका पिछला आठ महीना बिल्कुल किसी के साथ आपका नहीं बन रहा है। जो आपके दोस्त थे आज वो आपके दुश्मन बन गए हैं। बिना मतलब का कोई अर्थ नहीं निकलता है और इसमें मात्र गलती सिर्फ और सिर्फ आपकी है। आपकी लापरवाही, आपका जो अपने ऊपर केयरलेस रहना और साथ ही साथ जो आपके अंदर रहस्य जिसे आप छुपाना चाहते थे वो अब लोगों को पता लगने लगा है। शनि महाराज और राहु महाराज ये दोनों आपके कुंडली में शत्रु के भाव से बैठते हैं। राहु महाराज की जो पांचवी दृष्टि है ना, वो आपके कुंडली के द्वादश भाव यानी कि खर्चे के स्थान पे पड़ रही है। आप अनुभव करिए, पिछले आठ महीने में आप बचत के लिए तरस रहे हो, पैसा आपके पास रुक ही नहीं रहा है। दस रुपया आ रहा है, पंद्रह रुपए का खर्चा आपके सामने बन के आया है। एक्सीडेंट का सामना आपको करना पड़ रहा है। पेट के नीचे दर्द का प्रमाण आपको हमेशा लगा रहता है। पैरों में दर्द, उदर के नीचे, उदर के नीचे दर्द का प्रमाण आपके शरीर में ज्यादातर बना रहता है। राहु महाराज की जो ये नौवीं दृष्टि है वो आपके कुंडली के चतुर्थ भाव पे, मकान को लेके, जमीन को लेके, माता के साथ, आपके माता के साथ भी आपका जो ऐश्वर्य सुख है ना, उसमें कमी आठ महीने से राहु महाराज जी बना के बैठे हैं। राहु महाराज अष्टम भाव जो कुंडली का सबसे गलत भाव होता है ना, वो जो स्थान है जहां से आपका रहस्य देखा जाता है, उस जगह पर बैठे हैं। इस जगह पर राहु महाराज जी बैठ करके आपको दुख, तकलीफ, कष्ट सब कुछ दे रहे हैं। तो यहां पर आपको राहु को निश्चित रूप से मजबूत कर लेना चाहिए। यदि आप राहु को नहीं सुधारेंगे तो दोस्त यकीन दिलाता हूं आपके लिए आगे चल के और समस्या बढ़ने वाली है। जब तक राहु महाराज परिवर्तन नहीं कर लेते हैं तब तक आपको बहुत ही सावधानी रखनी चाहिए। वाहन चलाते समय खासकर आपको ध्यान रखना चाहिए। आने वाला जो समय है राहु महाराज आपको और ज्यादा तकलीफ देने जा रहे हैं। सिंह राशि के जो जातक है, मैं आपको प्रसन्न करने के लिए और डराने के लिए ये बात नहीं बोल रहा हूं। राहु महाराज हमेशा सूर्य के ऊपर ग्रहण लगाते हैं। आपके जो स्वामी हैं वो हैं सूर्य महाराज। सूर्य महाराज और राहु महाराज में हमेशा दृष्टि जो रहती है ना, वो गलत ही रहती है।
राहु और केतु ये छाया ग्रह में आते हैं। सबसे मजबूत ग्रह आपका बोला जाता है सूर्य को, लेकिन जब राहु अपनी चाल चलता है तो सूर्य पे भी ग्रहण लगा देता है, चंद्रमा पे भी ग्रहण लगा देता है। राहु महाराज इस समय आपके कुंडली के गलत भाव में बैठे हैं। डेढ़ साल के बाद इनका परिवर्तन होता है। आठ महीना बीत चुका है, साढ़े सात महीना आठ महीना बीत चुका है। ये जो अंतिम चरण चल रहा है, इस समय आपको बहुत ज्यादा अपने ऊपर ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो यहां पर आपको राहु को मजबूत कर लेना चाहिए। राहु को मजबूत करने के लिए क्या उपाय करें? राहु को मजबूत करने के लिए आपको कंबल का वितरण करना चाहिए, गेहूं का वितरण करना चाहिए, शंकर भगवान की, शिव जी की विशेष पूजा करनी चाहिए। रुद्राभिषेक का आप घर पे पाठ निश्चित रूप से करा लीजिएगा, यदि यथा संभव हो तो, नहीं संभव हो तो रोज कम से कम एक माला ओम नमः शिवाय का जरूर करिएगा। इससे आपके कुंडली के जो राहु हैं वो थोड़ा कमजोर हो जाएंगे। घर में जो सांप वाली वस्तुएं हों, जो ब्लैक वस्तुएं हैं, इसका आप उपयोग करना कम कर दीजिए। जैसे ब्लैक कपड़ा हुआ, या जो राहु को आकर्षित करती हैं, आप गूगल करके सर्च कर लीजिएगा कि राहु की कौन-कौन सी वस्तुएं आती हैं, तो आप उन उन वस्तुओं का जब तक राहु कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हैं तब तक आपको राहु को शांत करने के लिए उस वस्तुओं का उपयोग नहीं करना है, नहीं तो इससे आपकी कुंडली में राहु को बल मिलेगा और आपको राहु परेशान करेंगे। साथ ही साथ जो राहु का मंत्र है आप उसका जाप कर सकते हैं, ओम भ्रांग भ्रींग भ्रोंग सह राघवे नमः। जरूरी नहीं है कि आप सारे उपाय करिए, जिसे करने में आप सक्षम हैं वो उपाय आप कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। जय श्री महाकाल। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।